सो गुड मॉर्निंग फ्रेंड, अब मैं अपने पौधों को पानी दे दे रही हूँ ताकि ये अच्छे से ग्रो करें और हेल्दी रहें। और देखिए कितने खूबसूरत फूल निकले थे इसके पौधों में भी खाद पानी हमें देना पड़ता है, तभी ये।
आप अभी देख रहे थे कि मैं नहाने से पहले अपने पौधों को पानी दे रही थी। तो पौधों में पानी और खाद उनकी देखभाल ज़रूरी है, इसलिए अपने उसी तरह अपने स्किन और बालों का भी ख्याल रखना चाहिए। तो हमें ने, हमारे नेचर ने तो बहुत कुछ हमें दिया है और हमें नेचर से ही अपने बालों और स्किन का ख्याल रखना चाहिए, इसलिए कि हम घर के प्लांट से, किचन से अपने ब्यूटी का ख्याल रख सकते हैं। तो चलिए अब हम वीडियो मैं अपनी शुरू करती हूँ और मेरे वीडियो में बने रहिए और छोटी-छोटी टिप्स से ही अपने बालों और स्किन का ख्याल रख सकते हो। और बाज़ार में तो हर कुछ मिलते हैं, महँगी ब्यूटी क्रीम मिलती है तो आप वो भी यूज कर सकते हो। और घर में अगर आप ये सब चीज़ें कोई साइड इफेक्ट नहीं होते हैं, इसलिए चलिए वीडियो में बने रहिए और छोटी मोटी टिप्स से ही अपने स्किन का ख्याल रखिए।
सो फ्रेंड, मैं तो अभी मूंगफली क्यों भून रही हूँ, अभी तो मैं स्किन की बातें कर रही थी, लेकिन नहीं, मूंगफली में भी नेचुरल तेल होता है जो आपकी स्किन में ग्लो लाता है। और भून कर मैं मूंगफली खाने लगी हूँ, तो मैं मूंगफली खा रही हूँ, मेरा तो फास्टिंग है आज तो। लेकिन जो मूंगफली में नेचुरल तेल जो पाया जाता है आपके स्किन में ग्लो अच्छा लाता है, काफ़ी ग्लो लाता है और आपको अंदर से गर्माहट भी रखता है और बादाम और गुड़ का स्वाद भी बहुत अच्छा लगता है। तो जाड़े में इसका यूज किया कीजिए और आपके स्किन में ग्लो लाइए आप अंदर से। और ये क्या मैं कोकोनट ऑयल दिखा रही हूँ, हाँ रात के बज गए हैं दस, लेकिन अब बस अपनी स्किन पे धूल मिट्टी कोई इकट्ठा ना होने दें, नहीं तो वही वही आपके ब्लैक हेड्स, वाइट हेड, झाइयाँ सभी होते हैं आपको। तो इसकी सफाई ज़रूर रात में करके सोएं आप। कोकोनट ऑयल तो सबके घर में रहता है कि नहीं, तो जाड़े में तो खास करके कोकोनट ऑयल सबके घर में पाया जाता है, तो अपने स्किन के सफाई कोकोनट ऑयल से आप ज़रूर करें। और कोकोनट ऑयल को ही आप इससे मसाज कर सकते हैं। तो कोकोनट ऑयल थोड़ी सी ले लीजिए अपने हथेली पर ही और उसमें कुछ ड्रॉप नींबू के डाल लीजिए और चुटकी भर आप हल्दी ले लीजिए और अपने स्किन पर इसको बहुत हल्के हाथों से मसाज कीजिए। अब बहुत अच्छे तरीके से मसाज करके और देखिए कि आपके चेहरे में कितनी अच्छी ग्लोइंग आती है, फेयरनेस नींबू से आती है और एंटीसेप्टिक का तो काम करता ही है हल्दी, और फेयरनेस का भी काम करता है। और जो कोकोनट ऑयल है हमारी स्किन में एजिंग साइन को कम करता है धीरे धीरे तो आप इसका यूज करें, आप चेहरे का ग्लो गजब भाई साहब मत पूछिए, इतना अच्छा आएगा कि आप देखते ही रह जाओ शीशा में कि अरे मैं हूँ ये। तो ये ज़रूर करें। और आँख के आसपास हल्के हाथों से आप मसाज, बहुत मिडिल फिंगर से आप करेंगे मसाज तो और आँख पे, आँख के पास ही हमारी झुर्रियाँ जल्दी आती हैं तो आँख के पास आप हल्के हाथों से दस बार इधर से, दस बार इधर से, जिस तरह मैं स्टेप बता रही हूँ वैसे कीजिए और आँखों की झुर्रियाँ काफ़ी हद तक कम हो जाएंगी। तो आजकल तो इतना ज़्यादा टेंशन हो जाता है कि समय से पहले आपकी स्किन में झुर्रियाँ आ जाती है, आँख के आसपास तो बहुत नाजुक स्किन होती है तो वहाँ भी झुर्रियाँ आ जाती है। तो ये ज़रूर आप करें। और इसके तो कोई साइड इफ़ेक्ट है नहीं, केमिकल कुछ है नहीं, तो आप अपना या बादाम रोगन से कर सकते हो मसाज, ऐसे कोकोनट ऑयल से कर सकते हो। कोकोनट ऑयल हमेशा अवेलेबल होता है इसीलिए, नहीं तो कोकोनट ऑयल से या ऑलिव ऑयल से आप कर लो, जो आपकी स्किन को सूट करता है आप उससे अपने स्किन की मसाज ज़रूर कर लो। रात में कुछ भी नहीं है तो रात में इसको कर लोगे तो ब्लड सर्कुलेशन आपके बहुत अच्छे होंगे और चेहरे में ग्लोइंग बनी रहेगी। आप एक करके देखो। ये मैजिकल ऑयल कमाल करता है। मैं मैजिकल इसलिए बोल रही हूँ कि इसका यूज़ हम बहुत जगह करते हैं। अगर आपकी स्किन में इचिंग हो रही है, थोड़ी बहुत इचिंग है, तो इसको कपूर के तेल में मिला करके अपनी इचिंग वाले जगह लगा लें। तो मैं ये बना रही हूँ कि दो से चार कपूर ले लिया मैंने और ये नारियल तेल में लगा करके इचिंग वाली जगह लगाइए। अगर ज़्यादा है तो डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें, बिना डॉक्टर के नहीं। डेंड्रफ है वहाँ भी इसका यूज कर सकते हैं। कोकोनट ऑयल कमाल की रेमेडी है भाई, कमाल की, मानना पड़ेगा, क्योंकि इस कोकोनट ऑयल बोलेंगे बस सबके घर में कोकोनट ऑयल होता है, लेकिन ये कमाल की रेमेडी है। इसका यूज़ स्किन में चमक तो लाता ही है, अपने बालों में भी चमक लाता है और डेंड्रफ भी कम करता है। थोड़ी डबल बॉयलर में गर्म करके लगाए और फिर स्टीम ले लीजिए तो आपके बाल का ग्रोथ भी बढ़ाता है। तो ये कमाल की रेमेडी, इसका यूज़ ज़रूर करें। अपने बालों में स्टीम कैसे लेते हैं तो मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया है, तो आप ज़रूर देखें उस वीडियो को। और अगर मेरी वीडियो पे नए हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।